हेलो एवरीवन, आज हम class six NCERT maths exercise 11.2 करते हैं। Okay, the side of an equilateral triangle. अच्छा, चैप्टर का नाम क्या है? चैप्टर का नेम है Algebra. ठीक है, क्या नाम है चैप्टर का? Algebra. ओके, अच्छा, the side of an equilateral triangle is shown by L. जो इक्विलेटरल की जो साइड है ट्रायंगल की वो दे रखी है एल, यानी ये एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है तो ये एल, ये भी एल, ये भी एल, क्योंकि इक्विलेटरल ट्रायंगल क्या था? इक्विलेटरल ट्रायंगल वो ट्रायंगल था जिसकी सभी साइड्स इक्वल थी, ये साइड, ये साइड, ये साइड सब इक्वल थी। Express the perimeter of the equilateral triangle using L. तो इसका पेरीमीटर बताना है यूजिंग एल। तो देखिए इसका पेरीमीटर क्या होगा? पेरीमीटर होगा इसका, पेरीमीटर इक्वल टू क्या होगा? L plus L plus L, तीन बार एल है ना, तो हम क्या लिखेंगे? जब तीन बार एल है तो थ्री एल। जब हम किसी चीज़ को जोड़ते हैं ना, जैसे एल क्या है, वेरिएबल है, इसकी वैल्यू हमें पता नहीं, तो एल कितनी बार है? वन टू थ्री, थ्री बार है, तो इसको थ्री एल लिख सकते हैं। ठीक है, आगे समझ में। तो इसका पेरीमीटर क्या हो गया? इसका पेरीमीटर हो गया, पेरीमीटर इक्वल टू इतना, L plus L plus L, तो आंसर कितना आ जाए? Three L. Okay, next question number two पे चलते हैं। The side of a regular hexagon. देखिए ये एक हेक्सागन है, हेक्सागन में सिक्स साइड है, तो is denoted by L. Express the perimeter of the hexagon using L. बताओ इसका पेरीमीटर क्या होगा? अब देखो इसमें कितनी साइड है? छः साइड है, तो मैं छः बार जोड़ूंगा ना, L plus L plus L ऐसे छः बार, तो डायरेक्ट मैं क्या लिख दूं इसको? क्या लिखें? सिक्स एल। ठीक है, पहले वाले में हमने थ्री एल लिखा था क्योंकि वो तीन साइड थी, या छः साइड है, तो इसका पेरीमीटर क्या लिखेंगे? Six L, six into side. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, question number three. A cube, एक क्यूब है, is a three dimensional figure. देखो थ्री डायमेंशनल फिगर वो होती है जिसमें लेंथ ब्रेड्थ तो होती है, साथ में हाइट भी होती है। ऐसी चीज़ जिसको हम छू सकते हैं, जिसकी कुछ थिकनेस हो, कुछ हाइट हो, उसको हम बोलते हैं थ्री डायमेंशनल। स्क्वायर को हम उठा नहीं सकते कॉपी से, स्क्वायर को हम सिर्फ ड्रॉ कर सकते हैं, शेप हो सकती है उस तरह की। अब स्क्वायर में अगर हम हाइट बना दें तो किस तरह का बन जाएगा? ये बन जाएगा क्यूब, जैसे लूडो की जो डाइस होती है ना, वो, वो क्यूब इस तरह की। तो cube, cube, sorry, a cube is a three dimensional figure as shown in figure. It has six faces. देखो छः साइड, छः फेस हैं इसके। एक तो देखो ये वाला फेस हो गया, ठीक है, एक इसके अपोजिट यानी ये वाला फेस हो गया दो, और देखो ये एक ऊपर वाला हो गया तीन, और एक ये नीचे वाला हो गया चार, और एक ये सामने वाला पाँच, और एक जस्ट इसके पीछे वाला। कितने हो गए टोटल? छः फेस हो गए। ओके, कितने फेस हो गए इसके? टोटल सिक्स फेस हो गए। अब जब सिक्स फेस हो गए तो क्या पूछा इसमें? The length of an edge of the cube is given by L. Find the formula for the total length of the edge of a cube. Okay, तो total length of a cube पता करनी है। क्या पूछा है? The length of an edge of a cube is L. देखो एज बोलते हैं, ये जो किनारी है ना, देखो एक किनारी ये हुई, एक किनारी ये हुई, एक किनारी ये, यानी इस तरह से कितने एजेस हैं, एक ये हुई, एक ये हुई, एक ये हुई, चार तो ये हो गई, चार ये, चार ही ऐसे ये आठ, और चार ही ये, ठीक है, चार। देखो ये कितनी किनारी है टोटल काउंट कर लो, वन टू थ्री फोर, ऊपर वाली फाइव सिक्स सेवन, क्योंकि ये एक इधर इधर गई, एट नाइन टेन इलेवन और ये ट्वेल्व, तो टोटल कितनी हो गई ट्वेल्व। तो क्या पूछा, the length of an edge of a cube is given by L, जो लेंथ है ना एज जो है ये एल है। तो find the formula for the total length of the edges. तो टोटल लेंथ क्या होगी एजेस की, तो total length of the edges बताओ कितनी होगी, इक्वल टू, क्योंकि ट्वेल्व है तो ट्वेल्व इंटू एल यानी ट्वेल्व एल। आगे बात समझ में, तो जितनी एजेस थी एल एल था तो ट्वेल्व एल हो गया। जैसे हेक्सागन में सिक्स साइड थी तो सिक्स एल हो गया, ट्रायंगल में थ्री साइड थी तो थ्री एल हो गया, इसमें ट्वेल्व एजेस हैं तो ट्वेल्व एल हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, question number four, the diameter of a circle is a line which joint two points on a circle. Diameter वो लाइन होती है जो कि सर्कल में दो पॉइंट को जोड़ती है and also passes through the centre, ठीक है। तो डायमीटर वो लाइन है जो सर्कल पर दो पॉइंट है, जैसे पॉइंट ए है दूसरा पॉइंट बी है, इन दोनों को जोड़ रही है और साथ में वो सेंटर से पास होगी, उसको हम डायमीटर बोलते हैं, ठीक है। इन द एडजॉइनिंग फिगर इसमें A B is a diameter, A B diameter दे रखा है सर्कल का, सी क्या है, सी उसका सेंटर है। Express the diameter of the circle, diameter को बताना तुम्हें in terms of its radius. Diameter को हमने माना है यहाँ पर डी, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग डायमीटर जो दे रखा है वो है D, in terms of its radius. तो देखो डायमीटर जो है, अगर देखो ये भी एक रेडियस है, बी से सी तक, यहाँ से यहाँ तक कितना रेडियस है और सी से यहाँ तक कितना, ये भी रेडियस है। तो आर प्लस आर यानी कि डायमीटर अगर डी है तो डायमीटर इक्वल टू क्या हो गया, R plus R, R plus R दोनों को जोड़ देंगे तो डी के बराबर आ जाएगा। या फिर मैं इसको ऐसे भी तो लिख सकता हूँ, आर प्लस आर कितना हो जाएगा, टू आर. तो आंसर क्या आ गया हमारा, D equal to two R, ठीक है, आगे समझ में। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, question number five, to find sum of three numbers. तीन नंबर का सम हमें पता करना है, fourteen, twenty seven and thirteen. We can have two ways, दो तरीके हैं हमारे पास जोड़ने के। क्या, we may first add fourteen and twenty seven to get forty one. पहले हम क्या करें, फोर्टीन और ट्वेंटी सेवन को जोड़ दें, कितना आएगा, फोर्टी वन आ जाएगा। फिर उसमें थर्टीन जोड़ दें and then add thirteen to get the total sum कितना आएगा, फिफ्टी फोर, ठीक है। दूसरा तरीका ये है, we may add twenty seven and thirteen, हम इन दोनों को जोड़ दें फिर उसके बाद फोर्टीन को जोड़ दें। भाई तीनों का सम करना है ना, तो या तो पहले इन दोनों को जोड़ें फिर थर्टीन जोड़ें, या फिर दूसरा और तीसरा को जोड़ें फिर फर्स्ट वाला जोड़ें, ठीक है। तो दोनों तरीके से जोड़ सकते हैं।
अब this can be done for any three number, कि, किसी भी तीन नंबर को हम जोड़ सकते हैं, इस तरह से लिख सकते हैं ना, फोर्टीन प्लस ट्वेंटी सेवन ब्रैकेट में बंद किया प्लस थर्टीन, या फिर फोर्टीन प्लस ब्रैकेट में ट्वेंटी सेवन प्लस थर्टीन को जोड़ दिया। इस प्रॉपर्टी को हम क्या बोलते हैं, this property is known as associativity of addition of number. क्या है? Associativity of addition of number, addition के नंबर के एसोसिएटिविटी प्रॉपर्टी, ठीक है। ये क्वेश्चन नहीं, एक्चुअली ये सिर्फ एसोसिएटिविटी प्रॉपर्टी के लिए बताया। इसके आगे कुछ देखते हैं क्वेश्चन अगर है तो। Express this property which we already studied in the chapter on whole numbers in a general way by using A, B and C. अच्छा, ये तो यहाँ नंबर में दे रखा था, अब आपको ए, बी एंड सी का इस्तेमाल करना है, तो आप किस तरह से लिखेंगे इस प्रॉपर्टी को, हम कैसे लिख सकते हैं, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं। देखो ए प्लस बी, ये दोनों लगा दी ब्रैकेट में, प्लस सी ऐसे लिखा, और ये किसके बराबर हो गया, A plus B plus C. इस बार हमने दूसरे टर्म और तीसरे वाले पे लगा दी ब्रैकेट, ठीक है। तो इसको ऐसे लिखना, ये इसका आंसर हो गया। पहले जैसे ए बी सी तीन टर्म थी, A plus B plus C, इन तीनों को जोड़ना है, ठीक है। तो हम किस तरह से जोड़ सकते हैं, ए प्लस बी पहले दूसरे, पहले दूसरे ब्रैकेट लगा देंगे प्लस सी, फिर दूसरे और तीसरे ब्रैकेट लगा देंगे, पहले वाले को ऐसे लिख देंगे, ठीक है। तो ये आंसर इतना आ गया, आगे समझ में है। तो ये हमारी क्वेश्चन, तो फिर ये हमारी एक्सरसाइज 11.2 खत्म हो जाती है, ठीक है।